Hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. Madhya Pradesh PSC ने साइंटिफिक ऑफिसर्स की जो वैकेंसी निकाली थी उसमें एक बदलाव किया है। इन्होंने कहा है कि सिर्फ और सिर्फ अब इंटरव्यूज ऑर्गेनाइज किए जाएंगे, इसका कोई रिटन एग्जाम नहीं कंडक्ट कराया जाएगा। वेल देखिए, हालांकि ये काफ़ी ज़रूरी होता है कि हर किसी इंसान को एक अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। अब यहाँ पर जो रिटन एग्जाम कंडक्ट नहीं कराया जाएगा, सिर्फ इंटरव्यूज कंडक्ट कराए जाएंगे, तो लोगों को शॉर्टलिस्ट कैसे किया जाएगा इंटरव्यू के लिए? तो जो आपके एकेडमिक्स के परसेंटेज है, जैसे मास्टर्स एमएससी आपने किया, एमएससी में जो परसेंटेज है उसके हिसाब से अब यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। ये कह सकते हैं काफ़ी अनफॉर्चुनेट है, बिकॉज देखिए आज की डेट पे, आज की डेट पे कोई बड़े एग्जाम जो होते हैं उसमें जो आपकी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में जो मार्क्स हैं उसके हिसाब से बेसिकली शॉर्टलिस्ट नहीं किया था। इवन यूपीएससी जैसी जो बड़ी बॉडीज़ हैं, आपको कलेक्टर तक बनाया जाता है, ias तक बनाया जाता है आपको, वो भी प्रॉपर तरीके से यूपीएससी अपना खुद का एग्जाम कंडक्ट कराती है। तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ी फेलियर सिस्टम का एक पार्ट है कि आप एकेडमिक्स के परसेंटेज को लेकर सामने वाले को शॉर्टलिस्ट कर रहे हैं। अब इसमें जिन कैंडिडेट्स ने एकेडमिक्स से परफॉर्म नहीं किया है, they will not get the second opportunity. तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ज़रूरी है कि आयोग को प्रॉपर तरीके से रिटर्न ऑर्गेनाइज करना चाहिए। अब यहाँ पर केवल और केवल इन्होंने इंटरव्यूज ऑर्गेनाइज किए हैं। अब यहाँ पर इन्होंने बोला है कि साक्षात्कार के माध्यम से चयन के संबंध में सूचना, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है कि ये वैकेंसीज क्रिएट की थी, आप इस तरह से अपना निकाल सकते हैं। ये यहाँ पे बोला गया है कि हाँ, इस तरह से आप लोगों को प्रॉपर तरीके से अपना जो पोस्ट में जो जिन लोगों ने अप्लाई किया है उन्हें एक बड़े लिफाफे में अपना सारा डॉक्यूमेंट जो है इसमें सबमिट करना है, सेंड करना है, और ये सारा डॉक्यूमेंट आपका 29 अप्रैल तक पहुंच जाना चाहिए शाम को 6 बजे तक। इसके अलावा यहाँ पे बोला गया है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट बात बोली गई है, चयन साक्षात्कार के आधार पर होगा। आरकारी परीक्षा में प्राप्त अंकों के गुणानुक्रम के आधार पर प्रत्येक श्रेणियों उपश्रेणियों हेतु विज्ञापित पदों के 5 गुना अभ्यर्थियों को साक्षात्कार हेतु आमंत्रित किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे काफी अनफॉर्चुनेट, जैसे मान लीजिए एमएससी में आपके जितने परसेंटेज है उसके हिसाब से आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। केवल इंटरव्यूज ऑर्गेनाइज किए जाएंगे। साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के गुणानुक्रम के आधार पर अंतिम चयन सूची घोषित की जाएगी। साक्षात्कार हेतु पूर्णांक 100 होगा। अनारक्षित कैंडिडेट्स को 41%, आरक्षित कैंडिडेट्स को यहाँ पे 31% स्कोर करना पड़ेगा। तो ये कह सकते हैं मुझे सिस्टम पसंद नहीं आया। मुझे लग रहा था कि प्रॉपर तरीके से रिटर्न ऑर्गेनाइज किया जाएगा, रिटर्न एग्जाम में सभी लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलेगी परफॉर्म करने के लिए। Everybody whoever want to apply for this exam they will get the opportunity to write in examination. उसके बाद एग्जामिनेशन होने के बाद में शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। शॉर्टलिस्ट करते फिर उसमें इंटरव्यूज का वेटेज रखते, रिटर्न का भी वेटेज रखते, तो उसमें एटलीस्ट जो कैंडिडेट्स उनको परफॉर्म करने का दोनों जगह मौका मिलता, जो बेस्ट परफॉर्मर होता उसको वहां पे आप रख लेते। लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं MPPSC ने एक शॉर्टकट मेथड को फॉलो किया है। इसके चलते इसमें कोई शक की बात नहीं है, हमें एक बेस्ट ऑफिसर्स जो मिलने चाहिए उसमें कहीं ना कहीं थोड़ी बाधा आ सकती है, बिकॉज आप सिर्फ एकेडमिक्स के परसेंटेज को देख रहे हैं। एकेडमिक्स के परसेंटेज हर जगह अलग अलग मिलते हैं, हर एक कॉलेज में एकेडमिक्स का अलग अलग वेटेज होता है। और देखा जाए तो अलग अलग तरीके से परसेंटेज, कुछ कॉलेजों में एकेडमिक्स में देखें तो प्रैक्टिकल में बहुत अच्छे नंबर मिल जाते हैं, तो उनका एकेडमी से परसेंटेज काफ़ी अच्छा बन जाता है। कुछ कॉलेज ऐसे होते हैं जहाँ पे टीचर थोड़ी ज़्यादा सिंसियर होते हैं तो वहाँ प्रैक्टिकल में नंबर ज़्यादा नहीं देते हैं, तो उस कंडीशन में एकेडमी से परसेंटेज का बनते हैं। तो ऐसी कंडीशन पे जो बच्चे ऐसे होते हैं जो वाकई बेसिकली सिंसियर हैं जॉब के प्रति, कई बार उनको नुकसान हो जाता है। तो कहीं ना कहीं मैं MPPSC से दरख्वास्त करूंगा कि अपनी प्रोसेस को प्रॉपर रिटर्न ऑर्गेनाइज किया करें, उसके बाद इंटरव्यू लिया करें। बिकॉज यदि आप ऐसे सिस्टम को लोग, इवन एमबीबीएस में हमने देखा अभी लास्ट में एमबीबीएस का एग्जाम जो हुआ, एमबीबीएस में आपने सीधे के सीधे इंटरव्यू ऑर्गेनाइज कर दिए, तो एमबीबीएस के एकेडमिक्स में जिन लोगों के परसेंटेज साठ परसेंट से कम थे उन्हें आपने वहां से सीधे बाहर निकाल दिया, they had been thrown out. तो कहीं ना कहीं ये सिस्टम काफी गलत है। आप ये अचानक सिस्टम चेंज करते हैं, क्यों ना आप एक एग्जाम प्रॉपर तरीके से कंडक्ट करा लो, रिटन एग्जाम कंडक्ट कराओ, हर किसी को अपॉर्चुनिटी मिलेगी। क्योंकि हर एक कॉलेज में एकेडमिक्स अलग अलग तरीके से होती है, हर एक कॉलेज में एकेडमिक के जो परसेंटेज अलग होते हैं। मान लीजिए सपोज करें मैं एक्स वाई जेड कॉलेज की बात कर रहा हूँ, वहाँ परसेंटेज ज़्यादा मिलते हैं। जैसे इंजीनियरिंग कॉलेजेस में जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज होते हैं वहाँ पे आपको परसेंटेज स्कोर करने में हालत खराब जाती है। वहीं पे जो प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज होते हैं वहाँ पे आमतौर पर परसेंटेज ज़्यादा बनते हैं, जो कि वहाँ पे प्रैक्टिकल में नंबर काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। तो कहीं ना कहीं MPPSC को इन चीज़ों को थोड़ी ध्यान में रखना चाहिए। ऐसे यूनिलेटरल तरीके से आपको एक्शन नहीं लेना चाहिए। You must think twice before taking any ground action. तो ये रहा मेरे ओपिनियंस, आपके ओपिनियन क्या है आप नीचे कमेंट कर बताएं। आपको क्या लगता है कि आज भी MPPSC को एकेडमिक्स के रिकॉर्ड को लेकर, परसेंटेज को लेकर शॉर्टलिस्ट करना चाहिए? आपके ओपिनियंस में क्या है आप नीचे कमेंट करके बताएं। डिस्कशन का इस वाइंड अप करते हैं, लेकिन यस अपने सभी दोस्तों को ये वीडियो जरूर शेयर करेगा जिससे इन्फॉर्मेशन पता चल पाए कि बाकी आपके दोस्तों का ओपिनियन क्या है और आप क्या सोचते हैं इसके बारे में। तो ये रहा डिस्कशन इस टॉपिक के बारे में। लेकिन जो नए फ्रेंड्स हैं वो रामसोनी MPPSC नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे क्लासेस की इन्फॉर्मेशन शेयर की आती है तो उसके माध्यम से आप लोग जुड़ सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि MPPSC के लिए हमारा बैच कोर्स चल रहा है इस समय MPPSC prelims के जून के एग्जाम के लिए। तो उस बैच कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप कॉल कर सकते हैं, नंबर है double eight two six zero double three zero eight four. इस समय MPPSC prelims का जो बैच कोर्स लॉन्च किया गया है उसकी फीस है मात्र मात्र तेरह सौ निन्यानवे रुपए। आप इतनी फीस में आप पूरा MPPSC prelims का कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कशन को वहीं से वाइंड अप करते हैं, मुलाकात करते हैं फिर, तब तक के लिए bye, take care, have wonderful day, keep forward and take care, thanks so much.